दोस्तों नमस्कार मैं आपको आज बताने बला हूँ कि आप गर में अगर इस टाइब का छोटा फैन है टेवल फैन है यह आप देख सकते हैं टेवल फैन तुफान कॉम्पनी का था मैंने लिये हुआ था यह और अचानक इसमें शाट सर्कुट वार वाइरिंग तूट गई तो आज मैं आपको बताने बाला हूँ कि इसकी वाइरिंग किस कौन सा इसका वाइर कहां लगेगा और कौन सा कनक्शन सर्कुट कहां जोड़ना है सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाता हूँ कि यह यहां से हम यह जो दिख रहा है यह लंबी बाहर है इसको प्लग में लगाते हैं और उसके बाद यह जो यहां पर इलेक्टिसिटी बिजली पहुंचती है सबसे पहले क्या करना है कि जो इस टाइब का अगर आपके पास सर्कुट है आपके फैन में इस टाइब का सर्कुट है तो इसमें दो चार वायर लगा हूगा एक लगा हूगा काला नीला सफेद और लाल सबसे पहले आपको सिंपल यह जो नीला वाला वायर है यह नीला वायर दो नंबर के साथ जोड़ना है दिखाए दिया रहा तो नंबर थोड़ नीचा करिए कैमरा जूम करके दिखाए दो नंबर के नीला वाला वायर दो नंबर जोड़ना है और जो वाइट वायर है जो व तृज़ जोड़ना ई chiffon बार एक तृज़ना है जो इसाध के साथ जोड़ना है वहल। जिला है यह तृज़ना आ है यहां देख के बढ़ना में और गया लिए सब्देख सब्देद करह से लिए में सब्वाइभन दाया यहां पैंनल्सके सब्दस पहते हैं यह motor है और यह फैन है यहां से जो वाइर आ डिये यहां से निकाल के इधर आई है तो यहां पर सबसे पहले आपको जो इसका सिंपल सा फंडा है कि इसकी जो दो आई है जो मोटर से जो फैन की तरब से आ रही है वो एक तीन नमबर के साथ लगानी है और दूसरी जो बाहर से आपको जो यह जो प्लग है एक डिरेक्ट यहां पर लगा दो इधर लगा देगी है इसके साथ ठीक है और दूसरी जो बाइर है वो एल के साथ लगानी है बस इसके साथ यह आपका फैन काम करना स्टार्ट हो जाएगा आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ फिकि जो मैं यह व देखें एक मंट आप देड़कर की मैं आपको दिखाऊंगा यह लगा गिया और जड़िखिया यहां आपके सामने लबार हो यह जो सामने है रेगुलेटर एसका आफ हाई मीडियम लो ठीक है इसके साथ यह मैं लगा रहूंगा आपके समने अभी यह लग लग लगा दिया इदर इसके बाद रेगुलेटर में आण करता हूं यह फैन स्टार्ट हो जैसे वाइरिंग की थी और यह वाइरिंग आपको नीचे फैन चल रहा हूपर आप वाइरिंग देख लिए बन्दकर जज है वाइरिंग की जो आद रहा हा वी और रहय बाद स। रान का में झाम जभी बात हो हूँआ दीक है लगीर जैब की मैं झामसरा जवरा लुटरू दूव सत्व।